नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूँ amish devgan और आप देख रहे हैं देश का लोकप्रिय डिबेट शो आर पार। पूर्व प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव के सलाहकार रहे ख्वाजा डॉक्टर इफ्तिखार हसन ने एक किताब लिखी थी जिसका नाम है द मीटिंग ऑफ माइंड्स। इस किताब के विमोचन में RSS प्रमुख मोहन भागवत मोहन भागवत ने अपने विचार रखे और कहा कि हमारे धर्म भले ही अलग हैं लेकिन सभी भारतीयों का DNA एक है। मॉब लिंचिंग करने वालों पर प्रहार करते हुए उन्होंने कहा कि ऐसा करने वाले हिंदुत्व के खिलाफ है। साथ ही उन्होंने यह संदेश भी दिया कि मुसलमान यहां नहीं रह सकते, ऐसी सोच दिखाने वाले हिंदू नहीं हो सकते। लेकिन साथ ही उन्होंने मुस्लिम समुदाय को भी एक संदेश देते हुए कहा कि भारत में इस्लाम खतरे में है, डर के इस चक्र में उन्हें नहीं फंसना चाहिए। लेकिन ओवैसी से लेकर mayawati तक, टीएमसी से लेकर कांग्रेस तक सब विरोध में कूद पड़े। ओवैसी ने कहा कि कायरता, हिंसा और कत्ल करना गोडसे की हिंदुत्व वाली सोच का अटूट हिस्सा है। मुसलमानों की लिंचिंग भी इसी सोच का बड़ा नतीजा है। mayawati ने कहा कि RSS और बीजेपी के लोगों की कथनी और करनी दोनों में बहुत अंतर है। इनका हाल मुंह में राम और बगल में छुरी जैसा है। तो उधर कांग्रेस कह रही है कि 2022 के चुनाव को देखते हुए ये बयान दिए जा रहे हैं। तो आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस और सबसे बड़ा सियासी विश्लेषण, DNA पर भागवत ज्ञान, हिंदू मुस्लिम एकता का संदेश, धर्म अलग लेकिन DNA एक, लिंचिंग के खिलाफ भागवत संदेश, आखिरकार इसके क्या मायने हैं, आज आर पार इसी पर।
हिंदू मुस्लिम एकता का संदेश।
अगर हिंदू कहते कि यहाँ एक भी मुसलमान नहीं रहना चाहिए तो हिंदू हिंदू नहीं रहेगा।
धर्म अलग लेकिन DNA एक।
चालीस हजार साल पूर्व से हम भारत के सब लोगों का DNA, सब लोगों का निरपवाद DNA समान है।
लिंचिंग के खिलाफ भागवत संदेश।
गौ माता पूज्य है, लेकिन लिंचिंग करने वाले ये हिंदुत्व के खिलाफ जा रहे हैं, वो आतताई है।
सियासत से संघ को परहेज।
वोट की राजनीति, पार्टी पॉलिटिक्स, इसमें हम लोग नहीं पड़ते हैं। हाँ, हमारी कुछ विचार है राष्ट्र में क्या होना चाहिए नहीं होना चाहिए उसके बारे में। हम किसी के पक्षधर है इसलिए नहीं, हम राष्ट्रहित के पक्षधर हैं।
पूर्व प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव के सलाहकार रहे ख्वाजा डॉक्टर इफ्तिखार हसन की किताब द मीटिंग ऑफ माइंड्स के विमोचन में RSS प्रमुख मोहन भागवत ने अपने विचार रखे तो सियासी तूफान आ गया।
क्या मोहन भगवत जी इस बात को मान चुके हैं कि मेजॉरिटी कम्युनिटी में RSS और हिंदुत्व की आइडियोलॉजी की वजह से रेडिकलाइजेशन हो चुका है? ये सिर्फ लिप सर्विस है, देश की जनता की आंखों में धूल झोंकी जा रही है। और सबसे बड़ा काम यह कि वेस्टर्न कंट्रीज में, खास तौर से यूएसए में, वहां पर यह पैगाम दिया जा रहा है।
जिन्ना की मानसिकता से बाहर आए, मुसलमान को भड़काना बंद करें, नहीं तो उससे इनको बहुत दिक्कत होगी।
इतने साल इनके गुरु, इनके नेता RSS के कहते रहे, इतनी घटनाएं अपनी देश में मुसलमानों के खिलाफ होती रहीं, उस वक्त इतनी आवाज़ नहीं उठी। इस उम्र में अच्छा है कि उन्होंने देश की एकता की बात करी है।
कोई गलत नहीं कहा, उन्होंने सच कहा। और वैसे जहां तक भारतीय जनता पार्टी का प्रश्न है, हम लोगों ने कभी जाति, पंथ अथवा मजहब के आधार पर राजनीति नहीं की है। वो तो अपना पोलराइजेशन करने वाले डर पैदा करते हो।
कांग्रेस के पीएल पुनिया तो इसमें 2022 के चुनाव का एंगल भी ले आए।
जो बयान दिया है मोहन भागवत जी ने, वो अपने आप में एक अजीब सा बयान है। उन्होंने किसी मौके पे उत्तर प्रदेश के चुनाव को ध्यान में रखते हुए बयान दिया गया है।
भारत में सभी धर्मों को, धर्मों के लोगों का DNA एक होने जो बात कही गई है वह किसी के भी गले के नीचे से आसानी से नहीं उतरने वाली है। इनकी सरकारों की भी कथनी व करनी में अंतर सभी देख रहे हैं। RSS प्रमुख का कल दिया गया ताज़ा बयान वास्तव में मुंह में राम बगल में छुरी ही ज़्यादा लगता है।
दिग्विजय सिंह ने ट्वीट किया, मोहन भागवत जी, ये विचार क्या आप अपने शिष्यों, प्रचारकों, विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल के कार्यकर्ताओं को भी देंगे? क्या ये शिक्षा आप मोदी शाह जी व भाजपा मुख्यमंत्री को भी देंगे? इससे पहले 2019 में नागरिकता कानून को लेकर छिड़ी जंग के बीच मोहन भागवत ने यह कहकर विवाद खड़ा कर दिया था कि भारत में पैदा हुआ हर शख्स हिंदू है। लेकिन आज बड़ा सवाल है कि RSS के हर विचार पर वार करना क्या विपक्ष की आदत है? इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस, DNA पर भागवत ज्ञान।
और अब वक्त है विश्लेषण का। DNA पर भागवत ज्ञान का विश्लेषण सुनिए। धर्म के नाम पर कट्टर सोच फैलाने वालों को यह सीधा संदेश है। लिंचिंग की घटनाओं पर कोई सहानुभूति नहीं दिखाने का भी यह बड़ा संकेत है। इसी वजह से कहा जा रहा है कि मुसलमानों के साथ पहले जब कुछ हो रहा था, जैसा कमलनाथ ने बोला, तो क्यों नहीं बोले थे बीजेपी और RSS के लोग। पीएम मोदी ने भी संसद में लिंचिंग के खिलाफ दो टूक संदेश दिया था, आपको याद होगा। हिंदू मुस्लिम एकता पर कई बार बोल चुके हैं मोहन भागवत, ऐसा नहीं है वो पहली बार बोले हैं। यानी सांप्रदायिक सौहार्द का अगर कोई प्रयास कर रहा है तो उसमें भी आपको त्रुटि ढूंढनी है, झूठ ढूंढना है, द्वेष ढूंढना है, तो ये बात है। क्या मोहन भागवत का बयान 2022 के चुनाव से जोड़ना उचित है, जैसा कांग्रेस कर रही है, जैसा पीएल पुनिया कर रहे हैं? यह बड़ा पॉइंट है। मेरे साथ आज की इस चर्चा में चार मेहमान होंगे जो कि अपने अपने पक्ष को रखेंगे। डॉक्टर sambit patra जो कि बीजेपी की नुमाइंदगी कर रहे हैं, अवनीश अवस्थी राजनीतिक विश्लेषक है, संघ के बड़े जानकार हैं। मेरे साथ आज की चर्चा में अबू आसिम आजमी होंगे, वरिष्ठ नेता हैं समाजवादी पार्टी के, वारिस पठान होंगे, प्रवक्ता एआई एमआईएम के। तमाम लोगों का अभिनंदन है। sambit patra में शुरुआत आपसे करता हूं। आपके मुंह में राम है, बगल में छुरी है, ऐसा mayawati कह रही है। पीएल पुनिया कह रहे हैं कि 2022 के चुनाव के चलते यह सारा खेल बीजेपी और RSS खेल रही है। कमलनाथ कह रहे हैं कि मुसलमानों के साथ इतना घोर नाइंसाफ हुई, इंसाफी हुई इस देश के अंदर, क्यों नहीं बोले तब बीजेपी और RSS के वरिष्ठ नेता क्यों नहीं बोले? आखिरकार अभी DNA वाले बयान का मतलब क्या है?
देखिए अमीश भाई, जहां तक आदरणीय मोहन भागवत जी का विषय है, मोहन भागवत जी ने वो कहा जैसा कि आपने भी बताया, जो वो पहले भी कहते रहे हैं और संघ की जो आइडियोलॉजी है और भारतीय जनता पार्टी भी इसी आइडियोलॉजी पे, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, सभी लोग आगे बढ़े, एक साथ बढ़े। और आदरणीय मोहन भागवत जी ने स्पष्ट रूप से कहा, हम एक ही मातृभूमि में जन्मे, एक ही पूर्वज के संतान हैं, चालीस हजार वर्ष का हमारा इतिहास है और हमारा DNA एक है, हिंदू मुसलमान अलग नहीं हो सकता है क्योंकि हम एक हैं और हमारी एकता की बात क्या करनी है चूंकि हम एक हैं। इस पर भी कुछ लोग आपत्ति कर रहे हैं, मुझे तो आश्चर्य हो रहा है। कोई मुंह में राम बगल में छोरी, तो दिग्विजय सिंह, जाकिर नाइक के भाई दिग्विजय सिंह जी भी निकल के आ गए हैं बोलने के लिए। बताइए, मतलब इन सारे लोगों को केवल तुष्टिकरण की राजनीति करने के लिए एक मौका चाहिए था। जैसे ही हिंदू मुस्लिम शब्द होगा तुरंत ये मैदान पे उतर पड़ेंगे और एक ही ध्येय को लेकर आगे बढ़ेंगे, किस प्रकार से चुनाव के दृष्टिकोण से खास करके उत्तर प्रदेश में मुस्लिम तुष्टिकरण आरंभ किया जा सके। असदुद्दीन ओवैसी भी कूद पड़े हैं रिंग लीडर में बन करके आज मैदान में, क्योंकि उन्होंने आज ये, ये भी ट्वीट किया है, उन्नीस प्रतिशत मुसलमान हैं उत्तर प्रदेश में और हमें एक आज़ाद आवाज़ की आवश्यकता है और जो हमारे हमारे मसाइलों को उठा सके, हमारे मतलब मुसलमानों के मसाइलों को उठा सके। तो स्वाभाविक है वो अभी हिंदू मुस्लिम डिवीजन करना चाहते हैं। कांग्रेस पार्टी तो अनादिकाल से ये तुष्टिकरण की राजनीति करती है। समाजवादी पार्टी तो वह है जो कहती है कि हिंदुओं को हमने अभी सोलह को मारा है, आवश्यकता पड़ती तो भगवान राम के मंदिर को नहीं बनवाने के लिए ज्यादा हिंदुओं को भी मार सकते हैं। तो स्वाभाविक है ये वो लोग हैं जो मुंह में भी राम नहीं रखते हैं, बगल में तो राम की बहुत दूर की बात है।
देखिए अमीश भाई, यहाँ जिस प्रकार की राजनीति आज हिंदुस्तान में हो रही है, आज ये सेक्युलरिज्म के ओवरडोज के कारण हिंदुस्तान को बहुत पीड़ा सत्तर वर्षों तक उठाना पड़ा।
संबित संबित जी, मुझे 30 सेकंड में एक सवाल का जवाब दे दीजिएगा। क्या मोहन भागवत जी ये मान चुके हैं, जैसा ओवैसी कह रहे हैं कि बहुसंख्यक समुदाय में आरएसएस और हिंदुत्व की विचारधारा से कट्टरता आ चुकी है? उनका कहना है कि भारत की बहुसंख्यक आबादी कट्टर हो गई है और उसमें आरएसएस और बीजेपी की विचारधारा है। क्या ये बात मोहन भागवत मान चुके हैं? 30 सेकंड संबित।
देखिए, ओवैसी जी के उस बयान को मैंने सुना। उन्होंने कहा कि आज जो बहुसंख्यक समाज है, अर्थात जो हिंदू है इस देश का, वो रेडिकलाइज हो गया है, अंग्रेजी में उन्होंने कहा, जिसका अर्थ है कि हम कट्टर बन गए। मुझे बड़ा तकलीफ होता है कि वो कह रहे हैं जिसके अपने भाई ने कहा था कि 100 करोड़ वर्सेस 25 करोड़ और 15 मिनट के लिए पुलिस हटा दो तो देखो हम 100 करोड़ की क्या हालत करते हैं। अकबरुद्दीन ओवैसी ने कहा था। ये वो आदमी कह रहा है जिसने भगवान राम तक और भगवान राम की माताश्री तक को गाली देने से अपने आप को पीछे नहीं हटाया। मुझे आश्चर्य होता है जब आतंकवादी पकड़े जाते हैं, आतंकवादी का नाम इस्लाम या अब्दुल होता है, तो ये वही लोग हैं जो कहते हैं कि आतंकवाद का धर्म नहीं होता है।
जी संबित जी
ये वही लोग हैं जो कहते हैं आतंकवाद को इस्लाम से जोड़ के मत देखिए, मगर यहां हिंदुओं को रेडिकलाइज और कट्टर बताया जा रहा है।
जी जी
क्यों? आपने तो एक बार भी, इन लोगों ने एक बार भी ये नहीं कहा कि इस्लाम में कट्टरता है, एक बार भी एक स्वीकार करने को तैयार नहीं है कि आतंकवाद, आतंकवाद को किस प्रकार से बढ़ावा दिया गया है, जिहाद किया है। आश्चर्य ये हिंदुओं को कट्टर कह रहे हैं।
ठीक जी
मुझे लगता है इस प्रकार के शब्दों से बचने की आवश्यकता है।
ठीक है। अबू आसिम आजमी का मैं रुख करता हूं, समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता है, विधायक भी हैं मुंबई से। आजमी साहब, मोहन भागवत साहब के बयान में उन्होंने तो सांप्रदायिक सौहार्द की बात करी, लेकिन उसके अंदर जहर क्यों घोला जा रहा है? क्या आपको लगता नहीं है जो उन्होंने बात बोली, उन्होंने कहा कि अगर यहां पर एक भी मुसलमान, अगर हिंदू कहते हैं कि यहां पर एक भी मुसलमान नहीं रहना चाहिए तो वो हिंदू हिंदू नहीं रहेगा। चालीस हजार पूर्व भारत के सब लोगों का डीएनए समान है, उन्होंने बोला डीएनए एक है और कोई भी हिंदू कहता है कि मुसलमान को यहां नहीं रहना चाहिए, वो हिंदू हिंदू ही नहीं है। ये तो सांप्रदायिक सौहार्द की बात है। आपको डीएनए पे आपत्ति हो गई कि डीएनए एक कैसे हो सकता है? मंगोल का डीएनए तो होगा नहीं भारतीयों में।
नहीं नहीं, ये बहुत अच्छी बात है कि नहीं, डीएनए सबका एक है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अभी मैं सुन रहा हूँ ये बीजेपी के स्पोक्समैन साहब जो बोल रहे हैं, इसके बाद भी इतनी अच्छी बात अगर वहाँ से आ रही तो ये क्या बोल रहे हैं बार बार? ये कह रहे हैं कि अगर मुलायम सिंह यादव ने सोलह को मार दिया और मारने की बात कर रहे थे। मैं इनसे पूछूं कि एक मस्जिद खड़ी है और उसको तोड़ने कुछ लोग गए हैं, कोर्ट से कोई ऑर्डर नहीं हुआ है अभी तक, अभी तक कोर्ट का कोई परमिशन नहीं तोड़ने का है, और आप जा रहे हैं उसको तोड़ने के लिए, तो सरकार की जिम्मेदारी क्या होती है कि हाँ उसको तोड़ दो, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि बाबरी मस्जिद को 6 दिसंबर को इस तरह से डिमोलिश करना एक क्रिमिनल एक्टिविटी थी। ये कह रहे हैं, इसका मतलब मुलायम सिंह जी मुख्यमंत्री बने रहे और कोई आके मस्जिद को डिमोलिश करता रहे और वो तालियां बजाएं तो ये खुश हो जाएंगे, ये कोई मतलब है क्या? मेरा ये कहना है कि अगर इस देश में एक भी मुसलमान, मुसलमान को कोई कहता है कि इस देश में नहीं रह सकते हैं तो वो सच, वो हिंदू नहीं है। मैं इस बात को मानता हूँ। अगर ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है। तो आप जो, जो, एनआरसी, सीएए के ऊपर जो दिल्ली में को, को हो रहा था, आ, आ, वहाँ चल रहा था आंदोलन, इन सब चीज़ों के लिए जिन लोगों ने वहाँ झगड़े कराए, लड़ाई कराए, उसके किए, तो मोहन भागवत साहब कोई मामूली आदमी नहीं है। मोहन भागवत साहब की ही मेहरबानी से, इन्हीं की वजह से बीजेपी की सरकार बनी है। अब ये कानून ला दें कि सीए एनआरसी का मुद्दा बिल्कुल उठेगा नहीं, और अगर किसी ने इस मुल्क में आपस में हिंदू मुसलमान को लड़ाने की कोशिश किया तो उसे सज़ा मिलेगी। और ये भी कह दें वो, ये, ये भी कहते हैं आपकी, अब, अब की कि अब अगर मॉब लिंचिंग कहीं होगी और जितनी पुरानी हुई है उन मॉब लिंचिंग पे जो जो लोग मारे गए हैं उनको कंपनसेशन दिला दिया जाए। और वाकई अगर कोई आदमी गा-, गाय का स्लॉटरिंग करता है और ऐसा काम करता है तो कानून के मुताबिक जो भी है सख्त से सख्त सजा दी जाए, इसमें कोई रोकेगा नहीं, बिल्कुल नहीं। लेकिन जो लोग आज तक मारे गए हैं उनके साथ में हमदर्दी हो, उनको, उनको मुआवजा मिल जाए, कंपनसेशन मिल जाए।
आपको DNA पर कोई आपत्ति नहीं है, आप मानते हैं कि आप मान रहे हैं कि DNA एक है हम सब हिंदुस्तानियों का।
अरे हम इस मुल्क में रहने वाले, हम हिंदू मुसलमान सब, देखिए ये कह रहे हैं कि कट्टरपंथी हो गए, मैं इस बात को बिल्कुल नहीं मानता। इस मैं तो रोज सुबह से शाम सड़क पर रहता हूँ, इस मुल्क का हिंदू और मुसलमान सब भाई भाई की तरह से हैं, सड़क पे कोई लड़ाई नहीं है।
जी
लेकिन कुछ परसेंटेज लोग हैं जो ये RSS के विचारों वाले हैं, जो कट्टरपंथी लोग हैं, ये चाहते हैं कि हिंदू और मुसलमान अलग हो जाएं और इनकी राजनीति चलती रहे। और इस पर अगर कोई कानून लाते हैं भागवत साहब, तो मैं समझूंगा जो उन्होंने कहा वो करके दिखाया।
जी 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 ठीक है, sambit patra, जवाब आप दीजिए इनकी बात का।
चलिए देखिए, पहला प्रश्न इनका सीएए को लेकर था। अमीश भाई आप बताइए, ये सीएए किसी मुस्लिम का नागरिकता छीनता है क्या? किसी भी हिंदुस्तानी का नागरिकता छीनता है क्या? अगर नहीं छीनता है तो इनको सीएए से क्या आपत्ति है? यहां किस किस हिंदू ने कहा कि आपकी आपकी जो नागरिकता है वो छीन ली जाएगी और आपको देश से बाहर कर दिया जाएगा? देश के बाहर जो हिंदू, जो सिख, जो बौद्ध, जो ईसाई हैं, जिनके जो पारसी हैं, जिनके साथ अत्याचार पाकिस्तान में हो रहा है, बांग्लादेश में हो रहा है, वो कानूनन हमारे देश में आ सकेंगे, इसमें आपको क्या आपत्ति है? तो सीएए से आपको क्या आपत्ति है? दूसरा, आपने कहा मॉब लिंचिंग के सभी लोगों को जो है वो जो, जो पीड़ित हैं उनको कॉम्पेंसेशन मिलना चाहिए। बिल्कुल मिलना चाहिए, अच्छी बात है, उनके लिए जो भी करना चाहिए बिल्कुल करना चाहिए। देखिए अमीश भाई, ऑन अ सीरियस नोट, अखलाक और पहलू खान के साथ जो हुआ वो अच्छा तो नहीं हुआ, हम सब उसके खिलाफ हैं, उस पर चर्चाएं भी हुई, मगर देश को केवल दो ही नाम याद है, अखलाक और पहलू खान। मेरे सामने यहां सौ नाम रखे हुए हैं। क्या आप अश्विन कुमार को जानते हैं?
तीन अप्रैल 2021 आज से कुछ कुछ दो महीने, तीन महीने पहले, अश्विन कुमार एक थानेदार था बंगाल के अंदर और उसको मार के मार दिया गया। बिहार का थानेदार था। क्यों? क्योंकि ममता बनर्जी ने ऐलान किया कि देखो ये पुलिस वाले बदमाशी कर रहे हैं। मुस्लिम गाँव में उन्हें मार के मार दिया गया, चर्चा भी नहीं हुई। आपको आ, आ, आपको रिंकू शर्मा याद है ना? वह लड़का दिल्ली के अंदर जो अयोध्या में भगवान श्री राम के मंदिर के लिए चंदा इकट्ठा करने गया था, दानिश ने, इस्लाम ने उसे किस प्रकार से मार के जान से मार दिया। आपको भारत यादव याद है? वो लस्सी दुकान, जो लस्सी का दुकान चलाता था मथुरा में, और जब पंद्रह लोग वहां उसके दुकान पे लस्सी पीने गए, हमारे मुसलमान बंधु थे, उन्होंने किस प्रकार भारत यादव को मार दिया, एक भी चर्चा उस पर होती है।
ठीक है।
आपको रतनलाल याद है? हेड कांस्टेबल रतनलाल, किस प्रकार से बीच सड़क पे हेड कांस्टेबल रतनलाल को दिल्ली पुलिस का जो हेड कांस्टेबल था उसे मार दिया गया।
जी संबित।
अंकित शर्मा याद है आपको? आपको पालघर के वो साधु याद है?
भाई साहब
आप तो मुंबई के
ओके आजमी
सुनिए ना,
सांसद, आप तो मुंबई के विधायक हैं, आप बताइए, आपको पालघर, आपको
आजमी साहब जवाब देना चाहते हैं।
नहीं नहीं, पालघर के साथियों को मुसलमानों ने मार दिया क्या?
पालघर के वो साधुओं के नाम तक याद है? नहीं। ये वन वे ट्रैफिक नहीं है, ये वन वे ट्रैफिक नहीं है।
नहीं, क्या बात है, आप सुनिए ना भाई, एक मिनट, एक नहीं, आप, अरे वन वे ट्रैफिक है, ये वन वे ट्रैफिक है।
तीन हजार से अधिक सिखों का लिंचिंग किया गया, टायर डाल के उनके गर्दन पे उन्हें जलाया गया।
अगरचा कोई भी मुसलमान किसी को मारता है तो कानून है, काम करेगा ना, आप लाइए ना।
एक बार भी उनको कंपेंसेशन देने की बात आप लोगों में से किसी ने किया?
हम हम कह रहे हैं, हमारी ये डिमांड है।
नहीं, किसी ने किया। तीन हजार से अधिक सिखों के गले में टायर डाल के बीच सड़क पे उनको जला दिया गया, जिनमें से प्रेग्नेंट महिलाएं भी थी, गर्भवती महिलाएं भी थी, उनमें से किसी एक को कॉम्पेंसेशन देने की बात आपने कही?
आपने कभी ये कहा क्या? आपने कभी यह कहा कि मॉब लिंचिंग के ऊपर आतंकवाद का, आतंकवाद ऐसा कानून बनाया जाए? आपने कभी कहा क्या? आपकी सरकार बनाइए ना आप। आप चिल्लाए क्यों जा रहे हैं? बात तो सुनिए ना,
और आप कह रहे हैं कि राम मंदिर नहीं बनना
संबित
बात कर रहे हैं आप।
चाहिए, वहां तो मस्जिद बनना चाहिए।
संबित अब आज आ, अब अबू आजमी को भी सुन लीजिए चालीस सेकंड।
क्या ये समाजवादी पार्टी का स्टैंड है?
मैं नहीं कह रहा हूं, बिल्कुल नहीं कह रहा हूं।
नहीं, नहीं, अबू आजमी जी ने जो, अबू आजमी जी ने जो कहा कि राम
मेरा सवाल का जवाब दे दीजिए आप। एक मिनट
एक संबित संबित
मंदिर नहीं बनना
sambit patra
संबित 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 मेरा
चाहिए, वहां मस्जिद
साहब, नहीं
निवेदन स्वीकार करिए।
बनना चाहिए,
आपने आपने अपनी बात को
सुनिए सुनिए, नहीं
मैं जानना चाहता हूं क्या ये
रखा मेरे साथ दो मेहमान और है
नहीं, एक मिनट,
समाजवादी
जो कि
एक मिनट,
पार्टी का आधिकारिक स्टैंड है,
वारिस पठान साहब भी है और
एक मिनट, अनीश जी, अनीश
क्या ये अखिलेश यादव जी
अवनीजेश अवस्थी हैं दोनों नहीं
जी रुकिए,
का आधिकारिक स्टैंड है कि राम
बोले। संबित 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 संबित।
अनीश जी रुकिए, बात सुनिए,
मंदिर नहीं बनना चाहिए?
आपने अपनी बात को रखा आजमी साहब को सुनिए अबू आजमी को सुनिए अब पचास सेकंड सुनिए फिर अवनीजेश अवस्थी और वारिस पठान।
अनीश जी सुनिए, अनीश जी, मैंने कब,
जी।
जी।
मैंने मेरा ये, मेरा ये सवाल नहीं है कि मंदिर नहीं बनना चाहिए। आप ये सब घुमा करके जनता के अंदर नफरत पैदा बंद कीजिए। मैं ये कह रहा हूं कि एक मस्जिद खड़ी है, कोर्ट से कोई ऑर्डर नहीं हुआ है, सरकार कोई उसको तोड़ने जा रहा है, उस पर चढ़ चुका है, उस पर बेलचे लग रहे हैं, मस्जिद टूटने जा रही है, तो सरकार की जिम्मेदारी क्या होती है?
कहां खड़ी है मस्जिद?
उसको टूटने दे क्या? अगर कोई मुसलमान किसी मंदिर पर चढ़ के मंदिर को तोड़े तो श्री मुलायम सिंह यादव जी खड़े तमाशा देखेंगे क्या?
मतलब आप जस्टिफाई कर रहे हैं गोली में जो लोग मारे गए, आप उसे जस्टिफाई
आप, आप ये कह रहे हैं कि इन मुसलमानों, सुनिए सुनिए, इन
संबित
कर रहे हैं?
मुसलमानों ने, सुनिए जरा बात तो सुन लीजिए ना, अभी सुन लीजिए ना, अभी बाराबंकी में,
संबित संबित उनको उन, उनको चालीस सेकंड सुन लीजिए इत्मीनान से।
हाँ हाँ बोलिए बोलिए।
बाराबंकी में मस्जिद तोड़ दी गई, क्या हुआ? और आप बताइए मुझे आप कि आप जो इतना नाम ले रहे हो, आप लाइए ना, आप तो सरकार में है ना, आपकी तो, आपकी यूपी में सरकार है, पूरे देश में आप लोग जो है पूरी ताकत के साथ बैठे हुए हैं। आप मॉब लिंचिंग पे एक कानून लाइए, आतंकवाद जैसा कानून कि, कि, कि जो लोग भी कर रहे हैं ये आतंकवाद कर रहे हैं, लाइए ना कानून, मुसलमान हो हिंदू हो सबको जेल में डालिए।
देखिए अब अबू अबू आजमी साहब अब अब
क्यों नहीं करते आप?
अब अब अबू आजमी साहब आप बड़े वरिष्ठ आप बड़े वरिष्ठ नेता है मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं उसका चालीस सेकंड में जवाब दीजिएगा।
लाते क्यों नहीं आप ये कानून?
गाजियाबाद में जो ये घटनाक्रम हुआ गाजियाबाद में एक दाढ़ी वाले मौलाना साहब की जो कि कुछ ताबीज वगैरह बेचते थे और लकड़ी का काम भी करते थे, उनको लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को उमेद पहलवान नाम के आदमी ने, जो जो कि समाजवादी पार्टी का नेता था, उसने उसको हिंदू मुसलमान विषय बनाने की कोशिश करी। क्या आपको लगता नहीं है वो गलत गलत था? उसके बाद धर्मांतर के मुद्दे के अंदर भी जब कार्रवाई होती है तो हर चीज को 2022 के चुनाव से जोड़ दिया जाता है। अब आप मुझे बताइए, क्या आपको नहीं लगता ये नाजायज है?
मैं चिल्ला चिल्ला कर बोल रहा हूँ, गलत था, गलत था, गलत था। मैं चिल्ला कर कह रहा हूँ गलत था, गलत था, गलत था। और सुन लीजिए, मैं जो बोल रहा हूं ना कि पत्थर की लकीर की तरह लिख लीजिए। आपने जो दो मौलानों को पकड़ा है ना कि ये जबरदस्ती धर्मांतर करते थे ना, ये बिल्कुल गलत बात है। ये इस्लाम, मुसलमान इस्लाम में किसी को जबरदस्ती अगर आपने धर्मांतर किया ना तो वो पापी होगा, पापी गुनहगार होगा। और, और इन्होंने अगर किसी हिंदू को मुसलमान बनाया था, और आप कह रहे पुराने हजारों को बनाया, कितनी शिकायतें आई पुलिस स्टेशन में,
तो वो पापी मौलाना पकड़ाया है।
तो अब आ रही है ना शिकायतें, अब आ रही है ना शिकायतें, अब हो रही है कार्रवाई।
कितनी पुलिस स्टेशन शिकायतें में आई, क्यों नहीं आज तो पहले पकड़ा गया ये? आज, आज आप लोग नहीं, सुनिए सुनिए, आज आप लोग जानबूझकर जान, अरे आप, आप क्यों बीजेपी की जबान बोलते हो?
एटीएस ने जांच पड़ताल भी करी है दवा सेंटर से, इनका तो पोलैंड में भी रैकेट निकला है। मैं बीजेपी की जबान नहीं बोल रहा, मैं तो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी की जबान बोल रहा हूं।
You are anchor, you are anchor, आप एंकर हो, आप बीजेपी की जबान क्यों बोलते हो?
जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी ने बोला, जो एटीएस ने खुलासा करा है।
बात तो सुनो ना। आप और sambit patra दोनों मिलकर के एक ही जबान बोलते हो। आप बात सुनिए, मैं कह रहा हूं कि अगर किसी का धर्मांतर हुआ था तो कितनी शिकायत आई आज तक?
सर, मैं तो एटीएस ने खुलासा करा उसकी जानकारी आपको दे रहा हूं।
आप उन, उन भोले भाले इंसानों को जिन्होंने अपना धर्म बदली किया है, इनको दबाव
चलिए मैं जवाब दे दूं।
ये तो कोर्ट डिसाइड करेगा ना वो भोले भाले थे या आरोपी हैं।
डाल रहे हो, पैसे दे रहे हो कि तुम जाके शिकायत करो। आज का कितने मुसलमान हिंदू हो गए, कितने मुस्लिम लड़कियां हिंदू से शादी कर दी, हमने कुछ कहा क्या? क्योंकि इस देश में 18 साल की उम्र के बाद कोई भी व्यक्ति कहीं जा सकता है, लेकिन आप लोग इसको नया रूप दे,
वाह, उल्टा चोर कोतवाल को डांटने वाली कहानी चल
पर मूक
रूप दे
रही है
बगीरों को
करके सिर्फ और सिर्फ पोलराइजेशन करना चाहते हो, इस मुल्क की गंगा जमुनी
यहाँ तो।
ठीक है,
तहजीब को बर्बाद कर देना चाहते हो।
तो मोहन भागवत भी पोलराइजेशन करना चाह रहे हैं, आप ये मान रहे हैं अबू आजमी साहब?
जी नहीं, जी नहीं, जी नहीं, जी नहीं। जो लोग, जो लोग गलत तरीके से पकड़ करके आपकी मीडिया जिस तरह से मीडिया ट्रायल करके नफरत पैदा करती, आप ही थे, आप ही खुद थे कि आपने तबलीगी जमात पर कितने आरोप लगाए थे। बताइए, क्या तबलीग जमात इस मुल्क में कोरोना बढ़ा रही थी क्या?
देखिए, जो विषय, जो कार्यक्रम का विषय मुझे लगता है वो करना चाहिए, वो ज्यादा महत्वपूर्ण है। आप अबू आजमी साहब, आप कह रहे हैं कि कोर्ट कोर्ट आप आप कह रहे हैं कि वो वो मासूम है, आप कह रहे हैं वो मासूम है।
आपके कैरेक्टर की बात कर रहा हूं। आप लोग किस तरह से जनता के बीच में मुस्लिम हिंदू के नाम पर नफरत पैदा करते हो।
एक एक सेकंड, एक सेकंड,
आपके, आप लोगों के टेलीविजन की वजह से कितने गरीब जो महलों में सब्जी बेचने जाते थे, इनका नाम पूछ चुका मारा गया उनको,
नहीं नहीं, वो आप वो आपकी राय हो सकती है, मुझे लगता है वो आपकी राय हो सकती है, लेकिन
ओ, सब टेलीविजन की
आप लोगों की वजह से
आपको नहीं लगता कि
वजह से हुआ है।
हुआ ये।
ये ये विशेष अधिकार कोर्ट का है कि वो क्लीन चिट किसी को दे तो दे, कोर्ट देगा क्लीन चिट?
आप कैसे ये, ये आप उसके अधिकार के पहले ही आप दे देते हो उसको, उस अधिकार के पहले ही आपका मीडिया ट्रायल शुरू हो जाता है और पूरे देश में उनके खिलाफ नफरत पैदा कर देते हो आप लोग।
नहीं, हमने कैसे तय कर दिया? हम तो आरोप बता रहे हैं जो एटीएस आरोप लगा रही है। मैं तो नहीं कह रहा कि उमर गौतम दोषी है, मैं कह रहा हूं उन पे आरोप है। अच्छा, आप मुझे बताइए, मूक बगीरों बच्चों को उनका जो परिवार बोल रहा है वो नहीं दिखाए टेलीविजन मीडिया? आप मुझे बताइए, मूक बगीर बच्चों के जो माँ बाप बोल रहे हैं, किसी की किसी की बीवी कुछ बोल रही है कि मेरे पति का धर्मांतरण करा दिया क्या, कोई कोई भाई बोल रहा है मेरी बहन का धर्मांतरण करा दिया गया, वो रिपोर्ट नहीं दिखानी चाहिए?
आप बिल्कुल गलत है आप लोग, आप लोग बिल्कुल ऐसा कोई मुसल, ऐसा कोई मुसलमान जिंदगी में कर ही नहीं सकता, ऐसा कोई मुसलमान जिंदगी में कर ही नहीं सकता।
मैं देश के उन लोगों से, करोड़ों लोग जो टेलीविजन देख रहे हैं, मैं कह रहा हूं मुसलमान कभी किसी के साथ धर्म परिवर्तन कर ही नहीं सकता, ये झूठ बात है।
नहीं, आप सब मुसलमानों की गारंटी कैसे ले सकते हैं आप? ये सब हिंदुओं की गारंटी कैसे कोई ले सकता है? अब विजय माल्या विजय माल्या भगौड़ा
मैं ले रहा हूं गारंटी,
मैं आज
है, वो हिंदू है तो करप्ट ही माना जाएगा ना।
जो लोग धर्म परिवर्तन का काम करते हैं ना, वो अल्लाह को खुश करने के लिए करते हैं और वो जबरदस्ती नहीं कर सकते, वो पापी हो जाएंगे।
और ठीक है, देखिए मुझे लगता है कि ये कानून व्यवस्था का विषय है, इसको हिंदू मुसलमान में नहीं लपेटना चाहिए, जो कि महत्वपूर्ण है। ये लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है।
अरे आप ही लोग लाते हो ना, आप ही तो करते हो महाराज,
कौन किसने लेकर आया आप मुझे बताइए? वो दाढ़ी वाले मौलाना, दाढ़ी वाले जनाब को का विषय हिंदू मुसलमान किसने बनाया इस देश के अंदर?
खुश करते हो बीजेपी को आप लोग।
अबू आजमी साहब जिम्मेदारी से बोलिए आप, और दिल पे हाथ रख के बोलिए, खुदा को हाजिर नाजिर मान के बोलिए, वो दाढ़ी वाले दाढ़ी वाले व्यक्ति का हिंदू मुसलमान विषय किसने करा इस देश के अंदर?
हजारों लाशें गंगा में तैर रही थी, आपके पैर के नीचे से जमीन निकल रही है।
किसने पहला फेसबुक वीडियो बनाया था? आप बताइए मुझे।
मैं कह रहा हूं ना, मैं कह रहा हूं ना, हमने कोई टेलीविजन पे नहीं चिल्लाया।
उमेद पहलवान, उमेद पहलवान किस पार्टी से आता है? समाजवादी पार्टी से आता है।
हम पार्टियों में हर तरह के आदमी रहते हैं, सजा दो उसको, फांसी की कौन मना करता है?
बिल्कुल ये अच्छी बात है आपकी, और फांसी देना आप डिसाइड नहीं कर सकते, कोर्ट डिसाइड करेगा।
दो सजा इसको जो आदमी गलत करता है।
ठीक है, ओके। sambit patra मैं आपके पास आऊंगा, लेकिन अवनीजेश अवस्थी, अवनीजेश अवस्थी पहले, अवनीजेश अवस्थी रिस्पॉन्ड टू अबू आजमी, ये सब कुछ पोलराइजेशन का खेल है और mayawati ने भी इसी तरह के आरोप लगाए हैं।
आप तो टेलीविजन के जरिए
देन वारिस पठान साहब।
अमीश जी, जी आज अबू आजमी कह रहे हैं कि फांसी दीजिए, फांसी दीजिए। वो याकूब मेमन और अफजल गुरु के लिए तो आज तक ये चिल्ला रहे हैं कि वो जुडिशियल किलिंग थी। अरे जिसने सुप्रीम कोर्ट ने रात के दो बजे खोला उसके लिए कहते हैं अफजल गुरु हम शर्मिंदा है, तेरे कातिल जिंदा हैं। ये अबू आजमी है। और अबू आजमी सुन लीजिए, मैं अभी टीपू सुल्तान की तो बात करूंगा नहीं। टीपू सुल्तान, अमीश इको हो रही है मेरी आवाज, उसको ठीक करवा दीजिए।
एकता चाहते हैं और झूठ लोगों के मुंह पर।
अबू आजमी अभी सुन लीजिए पहले, अभी अभी आप काफी बोल लिए हैं, दस सेकंड सुन तो लीजिए। टीपू सुल्तान के हाथ का लिखा हुआ लेटर है कि मैंने इतने लाख लोगों का धर्मांतरण कर दिया, उसकी तो आप जयंती मनाते हैं, कहते हैं वो सत्ता, इसका मतलब मुसलमान तो नहीं हुआ वो। एक बात। दूसरी बात, मैं अभी इतिहास की बात तो करने वाला नहीं हूं, लेकिन अभी इसी समय आजादी के बाद कश्मीर में कितने हिंदू मंदिर तोड़े गए? आपको एक बाबरी मस्जिद जिसमें नमाज नहीं अदा की जाती थी, जिसमें आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की खुदाई में, जिसमें बाकायदा सभी धर्म और संप्रदाय के लोग थे, जिसने कहा कि यहां नीचे मंदिर था, धार की भोजशाला में, अरे सुनिए ना अब आप, धार की भोजशाला में आज भी जहां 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 आप
अरे इस देश में जहां दंगा होता है वहां आप लोग सब मस्जिदें जला देते हो रोजाना। हर शहर में जहां दंगा हुआ वहां की मस्जिदें तोड़ दी, जला दी गई। कितने हुआ यहाँ पे, कितना हुआ है?
अबू आसिम साहब सुन लीजिए चालीस सेकंड।
ईदगाह ईद वाले दिन वहां पर नमाज पढ़ते हैं, वहां पर चारों तरफ दीवारों में लक्ष्मी, <clears throat> विष्णु, गणेश जी, राम सीता की मूर्तियां अंकित हैं, बार बार मशीन से घिसने के बावजूद। मैं आपको कितने याद दिलाऊंगा, आपको क्या क्या किया आप लोगों ने यहां पर, क्या क्या किया आपने याद, और आज आपको दिख रहा है ये बात।
अरे मैं जब से पैदा हुआ भारतवर्ष में देख रहा हूं अपनी आंखों के सामने, आप पुरानी बातें लाकर क्या कर रहे हो, क्या सच्चाई क्या गलती, ये पुरानी बात आप नई बातें करो।
अरे मैं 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 मत करो आप ये, मैं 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 मत करो ये।
मेरे सामने मैं देख रहा हूं कितनी मस्जिदें जला दिया, कितनी मैं तोड़ दिया, बाबरी मस्जिद खड़ी खड़ी जला दी, तोड़ दिया आप लोगों ने।
मैं अमीर जी, अमीर जी, अमीर जी, मैं आपको एक, अमीर जी आज पूजनी, अमीर जी जो सरसंघ चालक जी ने जो
क्या बात करते हैं, जहां जहां फसाद होता है वहां कुरान शरीफ जला देते हैं, मस्जिदें तोड़
जी
बयान दिया है
देते हैं।
जी जी
लेकिन मैं, मैं देख रहा हूं कि कोई भी मुसलमान कभी भी कोई मंदिर नहीं तोड़ता भारतवर्ष के अंदर।
वो कोई आज का बयान नहीं है। मैं आपको एक बयान, मैं आपको एक बयान पढ़ के सुनाता हूं दस सेकंड में, आप बताइएगा ये किसका है।
हमें ईश्वर को किसी भी नाम से पुकारने में आपत्ति नहीं है। हम संघ के लोग पूर्ण रूपेण हिंदू हैं, इसीलिए हमें प्रत्येक पंथ और सभी धार्मिक विश्वासों के प्रति सम्मान का भाव है। जो अन्य पंथों के प्रति असहिष्णु है वह कभी भी हिंदू नहीं हो सकता। ये किसका बयान है बताऊं आपको? ये द्वितीय सरसंघचालक परम पूजनीय गुरु जी का बयान है।
बताइए।
ये ये संघ की स्थापना के समय से है कि इस देश में रहने वाले लोग, हर हर व्यक्ति धर्मांतरण कर लिया होगा उसने, पूजा पद्धति अलग होगी, उपासना पद्धति अलग होगी उसकी, वो किसी भी जाति, वर्ण, वर्ग, <clears throat> संप्रदाय का हो सकता है, लेकिन हम सब भारत माता के संतान हैं, जिसको इस भारत माता, जो भारत को अपनी
तो
जी जी जी।
माता के रूप में पूजनीय और वंदनीय कहता है, जो
ठीक है, वारिस पठान इस
जरा आप,
वंदे मातरम कहने से ये नहीं
पर रिस्पॉन्ड करना चाहते हैं।
जरा आप न,
अब
कहता कि मेरा धर्म भ्रष्ट हो जाएगा।
जरा आप नरसैया, जरा नरसैयानंद सरस्वती, नरसैयानंद सरस्वती का भी बयान सुना दीजिए।
वो सब, वो सब हम भाई हैं, हम एक ही मां के संतानें हैं। अबू आजमी जी, आपको समझ में नहीं आएगा आपको।
नरसिंहानंद,
जरा आप नरसैयानंद सरस्वती का बयान भी सुना दीजिए, जरा कपिल मिश्रा का भी बयान सुना दीजिए,
अरे अरे वो आपके सुनाने के लिए है ना, ये, ये आपको, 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 आपको सरसंघचालक जी, द्वितीय
ये ओके, ये गोलवलकर साहब को कोट कर रहे थे। ठीक है,
ये भी सुनाइए ना।
सरसंघचालक जी का सुनाया ना आपको,
ठीक है, एक सेकंड, एक सेकंड, वारिस पठान,
क्या कह रहा है?
आपको, आपको भरोसा नहीं हुआ ना, आपको किसका सुनाऊं?
वारिस, वारिस जी, मैं आपको चर्चा में लेके आना चाहता हूं।
उनका सुनाऊं जो
ठीक है
नहीं,
वारिस पठान पे कहीं जो
अवस्थी जी,
मुझे भरोसा है ना,
कह रहे थे
आपने अपनी बात को रखा।
मुझे मैं तो कह
पंद्रह करोड़
अवस्थी जी,
रहा हूं जरा सुनाइए ना बयान नरसैयानंद का।
सौ करोड़ पे भारी पड़ जाएंगे, जिन, जिन्होंने एक बार, एक बार गलती से गणपति बप्पा
अवस्थी जी, आपने अपनी बात को रखा।
जी नहीं, मेरा बयान नहीं है, ये मेरा बयान नहीं
मोरिया बोल दिया तो उसके बाद उनको माफी मांगनी
ना
है,
पड़ी,
ना ना, ये अबू
मैं
उनका बयान
आजमी
कभी ये नहीं
सुनाऊं?
साहब का बयान नहीं था।
कहता,
ओके ओके, एक सेकंड, एक सेकंड, ए, मुझे लगता है वो
किसका बयान सुनाऊं मैं, ये तो बताइए किसका बयान
मेरा बयान कभी
वारिस, वारिस,
सुनाऊं?
नहीं है।
वारिस पठान का बयान था, आप कंफ्यूज करके थोड़ा। लेकिन वारिस पठान मैं आपका रुख करता हूं। ओवैसी साहब ने जो बोला वो तो आपको पता ही है, लेकिन संगीत सोम ने बोला कि ओवैसी साहब जिन्ना की मानसिकता से बाहर आए, मुसलमानों को भड़काना बंद करें, उनको बहुत दिक्कत होगी। आप मुझे बताइए, इस पूरे विषय के अंदर 2022 के चुनाव पर कौन कूद गया? ओवैसी साहब की पार्टी। आप लोग तो खुले रूप से बोल रहे हो, आप तो खुले रूप से बोल रहे हो कि 19% मुसलमान है तो उनकी आवाज अब होनी चाहिए खुले रूप से।
ये अमीश भाई, मैं थोड़ा सा डिबेट को स्ट्रीमलाइन करूं। डिबेट, डिबेट
इससे ज्यादा ब्लेटेंट क्या होगा?
बिल्कुल होनी चाहिए, बिल्कुल डिबेट को मैं थोड़ा स्ट्रीमलाइन करूं अमीश भाई।
मोहन भागवत ने क्या बोला? जी सर,
मोहन भागवत ने कहा कि जो लोग लिंचिंग के अंदर इंडल्ज होते हैं वो हिंदुत्व के अगेंस्ट में है। तो मैं मोहन भागवत जी से सवाल कर रहा हूं कि 2014 से लेकर 2019 तक में 120 गौरक्षक के नाम पे लिंचिंग हो गया, जिसमें 86% जो लोगों को मारा गया वो मुसलमान थे और 14% लोग दलित है मोस्टली।
जी
तो ये किसने किया? ये वो हिंदुत्व माइंड है, ये वो हिंदुत्व साइकोलॉजी है और RSS के फुट सोल्जर्स हैं जिनके अंग अंग में रोंग रोंग के अंदर मुसलमानों के लिए कट्टरता, नफरत भरी हुई है। उनको ये नहीं देखते वो कि ये गाय का गोश्त है या भैंस का गोश्त है, वो सिर्फ ये देखते हैं कि मुसल अब्दुल है, इस्लाम है, कलीम है, जुनेद है, पहलू खान है, उसको मार दिया जाता है। तो रेडिकलाइजेशन का जवाबदार कौन है? ये तो RSS और गो-, गोडसे की आइडियोलॉजी वाले हैं। अब मोहन भागवत जी की जो ये बात है उसमें मैं बोलना चाहता हूं कि वो कौन थे जिन्होंने पहलू खान को मार दिया, इखलाक को मार दिया। उसके बाद में इखलाक के जो किलर बेल पे बाहर आए जमानत पर, तो बीजेपी के वरिष्ठ नेता यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर जाते हैं, उनको फूल पिनाते हैं, उनको मिठाई खिला के उनका स्वागत करते हैं। जब उनका कातिल मर जाता है, मॉब लिंचिंग करने वाले का कातिल मरता है, तो उसको हमारे तिरंगे में लपेट के ये दिखाया जाता है, उसको शहीद का दर्जा दिया जाता है। तो ये क्या, ये देश के साथ बराबर हो रहा है? ये किसको ग्लोरीफाई कर रहा है? महापंचायत किया जाता है आसिफ की डेथ के पास मेवात हरियाणा में, वह पचास हजार आदमी लोग जमा होते हैं, उसमें सदर इनका खड़ा होकर बोलता है कि क्या हमको मुसलमानों को मारने का अधिकार नहीं है, और सब ताली बजाते हैं और बीजेपी उसको बनाती है अपना प्रवक्ता। तो इसका जवाबदार कौन है? अभी कल ही महापंचायत हुई पटौदी के अंदर, वहां पर जिसने जामिया में गोली चलाई थी वो खड़ा होके बोलता है कि भाई मुसलमान की जो औरतें हैं, इनको किडनैप करो, जब इनको मारेंगे तब ये बोलेंगे।
जी, लेकिन लेकिन आप मोहन भागवत ने तो मोहन भागवत ने जो आपने कहा उससे उल्टा कहा।
सुनिए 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 सुनिए, तो इसका जवाबदार कौन है?
उन्होंने बोला अगर हिंदू कहते हैं यहां पर एक भी मुसलमान नहीं नहीं होने चाहिए तो वो हिंदू हिंदू ही नहीं है। उन्होंने तो यह कहा।
तो मोहन भागवत की बात तो, अरे साहब सुनिए सुनिए सुनिए, 2022 का चुनाव तो आ रहा है, बिल्कुल लड़ेंगे।
आपने इस पूरे घटना को 2022 के चुनाव से दे, दे, जोड़ दिया। आप तो खुल्लम खुल्ला कह रहे हैं कि 19 परसेंट मुसलमान है, उसके लिए ओवैसी साहब को वोट करिए।
और उस सुनिए, ओवैसी साहब ने कहा कि 19% मुसलमान उत्तर प्रदेश के अंदर है, फिर भी अभी जो चुनाव आए ग्रा, ग्राम पंचायत के, जिसमें 75 लोग जीते, प्रमुख बने, उसमें एक भी मुसलमान नहीं। समाजवादी के 800 से ज्यादा लोग जीते, तो क्यों सिर्फ 5 प्रमुख बने, बाकी के सबका बीजेपी की गोद में जाकर बैठ गए? समाजवादी के प्रवक्ता आपके यहाँ बैठे, मैं उनसे सवाल करना चाहता हूं कि आप तो चाहते हो कि मुसलमान हमको वोट दे, आपने तो मुसलमानों का सम्मेलन भी रख दिया है। अभी 2012 के चुनाव के टाइम पे घोषणा पत्र में अखिलेश यादव ने कहा था कि हम यदि अगर सत्ता में आएंगे तो हम 12% रिजर्वेशन मुसलमानों को जॉब और एजुकेशन में देंगे। क्या किया उसका? कि सिर्फ जुमलाबाजी चल रहा है, मुसलमानों के वो एम्पावरमेंट नहीं है।
अबू आजमी जवाब। ठीक है, अबू आजमी जवाब देंगे इस बात का। अबू आजमी जवाब।
दूसरा आंकड़ा मैं आपको दिखाता हूं, दो मिनट रुको, दो मिनट, दो मिनट, दो मिनट।
ओवैसी साहब बड़ा प्रैंक लेके आए, उन्होंने बोला कि आपके सीएम तो अखिलेश यादव ही होंगे, आपके सीएम तो, बोलिए बोलिए जी, बोलिए वारिस जी जी 20 सेकंड लीजिए।
2012 में सुनिए, नहीं अमीश भाई, अमीश भाई 10 सेकेंड, अमीश भाई 10 सेकेंड, 10 सेकेंड। 2012 में 64 विधानसभा में मुसलमान एमएलए थे, 2017 में 23 मुसलमान एमएलए बच गए। इसका जवाबदार कौन है? एमपीस का लोकसभा में मुसलमान कितने हैं यूपी के, बताइए ना। तो क्या कोई ऐसा मुसलमान चेहरा नहीं है कि जिसको ये डेप्यूटी सीएम बना सके? कि हमारे भी लोग एमएलए बन के जाए विधानसभा में, पॉलिटिकल एम्पावरमेंट कब होगा? तो हम जा रहे हैं लड़ने, तो सबके पेट में दर्द हो रहा है। हम तो जा रहे हैं हक की बात करने, पॉलिटिकल एम्पावरमेंट करने की
आप क्यों हार गए?
ओके ठीक है, अबू आजमी, अबू आजमी वारिस वारिस
बात कर रहे हैं।
आप
पठान की
अरे हम लोग,
आप
बात का जवाब।
हम नहीं, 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 हम लोग जाएंगे, लड़ेंगे, और लड़ाई हक की है, अधिकार की।
आप आप क्यों हार गए इलेक्शन? आप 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 समाजवादी पार्टी से सवाल करते हो,
अरे मैं हारा नहीं, सुनिए, 24,000 वोट लेके मैं जीता था और 32,000 वोट लेके मैं हारा हूं, 8,000 वोट ज्यादा लिया।
हार क्यों गए? आज कह रहे थे, कह रहे थे ना कि अगर, कह रहे थे अगर अब हुआ, अगर अगर समाजवादी का खड़ा हो जाएगा ना, सुनो सुनो सुनो
और आप जो जीते ना साहब, हमारी वजह से, अगर हमने वहां पे कैंडिडेट खड़ा कर दिया तो आप भी हार जाते।
अच्छा ठीक है,
<laughs> अगर
सुनो, मेरे
ओके वारिस वारिस वारिस
आपके सामने कैंडिडेट हो जाते
सामने आप खड़े हुए थे, पाँच
वारिस वारिस वारिस
तो हम भी हार
हज़ार वोट
जी वारिस जी।
जाते।
मिला था आपके।
मैं तो मैं तो चौबीस हजार वोट लेके जीता, बत्तीस हजार वोट लेके हारा।
सुनो सुनो, चैलेंज है ये, चैलेंज है, मेरे सामने खड़े हुए थे आपके लोग, पाँच हज़ार वोट मिला था, पाँच हज़ार वोट।
मेरे सामने तो बीजेपी, शिवसेना, कांग्रेस, एसपी कहाँ खड़े थे आपके सामने?
अच्छा अब एक, एक सेकंड वारिस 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 अबू आजमी की बात को सुन लीजिए।
कोई नहीं खड़ा था आपके सामने एमआईएम का।
वारिस आपको अबू आजमी ने पेशेंट हियरिंग दी।
अरे सुनिए, तो ये मुसलमान का रिप्रेजेंटेशन कब होगा बताइए ना आप।
ओके वारिस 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 अब आपको कम से कम चार मिनट हो गए अपनी बात को रखते हुए। अबू आजमी ने आपको पेशेंट हियरिंग दी, आपने उनकी पार्टी पर उनके अध्यक्ष पर कई सारे आरोप लगाए, जवाब दीजिए। अबू आजमी अब ये मुसलमानों के बड़े पैरोकार बन के आ गए, ये कह रहे हैं कि हम तो सीएम चाहिए, हमें डिप्टी सीएम चाहिए जो समाजवादी पार्टी नहीं दे सकती, और अगर हम खड़े होंगे तो समाजवादी पार्टी की हैसियत खत्म हो जाएगी हर जगह पे।
तो ये हाँ
जवाब।
एक है कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली। समाजवादी पार्टी एक बड़ी पार्टी है, ये जुमा जुमा चौदह जुमा जुमा आठ दिन की पार्टी आज आए हैं 2014 के बाद पूरे देश में।
वो तो देखा, पांच आए आपके।
इनसे पूछिए कि इनकी पार्टी इनकी पार्टी सौ साल की है, सौ साल की पार्टी है।
वा, वारिस जी चालीस सेकंड, उसको एक मिनट सुन लीजिए,
सुनिए, पार्टी इनकी सौ साल की है, लेकिन इन लोगों ने हमेशा आठ सीट लड़ा और आगे कहीं निकले नहीं। लेकिन जब हमने देखा कि जब सुब्रमण्यम स्वामी जी ने 2014 के पहले कहा कि पचासी परसेंट हिंदुओं को इकट्ठा करो, पचासी परसेंट हिंदुओं को इकट्ठा करो और पंद्रह परसेंट मुसलमानों के वोट को बांट दो, पंद्रह परसेंट मुसलमानों को वोट को बांटने निकले।
आज महाराष्ट्र में हमारा एक एमपी है, आपका है, दो एमएलए है हमारे महाराष्ट्र में, एक एमपी और दो एमएलए आपकी पार्टी के हैं क्या बताइए?
अरे भाई साहब, आप चिल्ला रहे हो, आप समाजवादी पार्टी का क्या मुकाबला करोगे?
हाँ।
समाजवादी पार्टी के 800 लोग चुन के आए थे, लेकिन पता है वो क्या हुआ? वहाँ पर बीजेपी ने अपनी सत्ता की गुंडागर्दी के बलबूते पर, समझा आपने, लोगों का कल सुनो, बात सुनो ना, बात सुन, समन बात सुन, आठ सौ सुन, बीजेपी का कलेक्टर, डीएम, एसपी, सारे के सारे लोगों ने अपने ये इन लोग हमारे हमारे कार्यकर्ताओं के साथ जो जुल्म किया है, लाठी चलाई है और उनको वोट नहीं, उनको जो है वोटिंग नहीं करने दिया, उनको फॉर्म नहीं भरने दिया, उसकी
कहाँ गए? वही तो मैं पूछ रहा हूं, पांच ही क्यों प्रमुख बने, पांच ही अध्यक्ष बने, बाकी के सब कहाँ गए? सब बीजेपी की गोद में जाके बैठे। सुनो सुनो, मैं बताता हूं बाकी के कहाँ गए। आज सब बीजेपी की गोद में जाके बैठ गए। हाँ।
वो भाग गए मतलब।
वजह से आज ये हुआ। लेकिन इसका बदला 2000, इसका बदला हम लोग लेने वाले हैं 2022 में। आप हमारे बीच में स्पीड ब्रेकर क्यों बन रहे हो? समाजवादी पार्टी का राज होता है ना तो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबको इंसाफ मिलता है।
अरे हम तो हमारी लड़ाई लड़ रहे हैं। अरे हम तो जो ये कम हो गए ना, चौसठ से तेईस पे आ गए, उसको बढ़ाना चाहते हैं।
समझा आपने? क्या बात करते हैं आप?
हम तो मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन को बढ़ाना चाहते हैं।
आप लोग आप लोग आठ सीट, आप लोग सात सीट लड़ते हो और पूरे मैं आपसे बहस नहीं करना चाहता भाई, मैं आपसे बहस करने नहीं बैठा हूँ।
अच्छा मेरे सवाल का जवाब दीजिए अबू आसिम साहब, मेरी सवाल का जवाब दीजिए। आप चाहते नहीं हो, आप चाहते नहीं हो कि कोई डेप्यूटी सीएम बने या मुसलमान सीएम बने।
मैं यहाँ मोहन भागवत जी के बयान पर बात करने आया हूँ।
मुझे एक बात का सवाल का जवाब दीजिए, आप चाहते नहीं हो कि डेप्यूटी सीएम बने या नहीं बने मुसलमान?
मेरे, मेरी, मेरी बहुत बड़ी बेइज्जती है कि मैं आपसे बहस करूँ, मेरी इंसल्ट है कि मैं आपसे बहस करूँ।
मेरा अरे वो आपको छोड़ो, आपका इंसल्ट दुनिया देख रही है क्या हो रहा है।
अरे आप जब, आप जब, आप जब आप जब एमएलए बने ना, आप जब एमएलए बने ना, आप सबकी खबरी करते थे, आपने
आप बताइए मुसलमान का डेप्यूटी सीएम होना चाहिए नहीं होना चाहिए? सवाल का जवाब दो। 2012 में आज जो घोषणा पत्र में लिखा था तो उसका क्या है?
अच्छा मुझे लगता है, अच्छा ठीक है, मुझे लगता है कि सम्मान पूर्वक दोनों तरफ से बात होनी चाहिए।
2012 में घोषणा पत्र में जो था कि मुसलमान को रिजर्वेशन देंगे, 12 परसेंट क्यों नहीं दिया? क्यों नहीं दिया बताइए, मेरे को सवाल का जवाब दीजिए ना।
अच्छा सर मेरा निवेदन स्वीकार करिए। देखिए वारिस वारिस पठान वारिस पठान वा, वारिस वारिस जी मेरा निवेदन
और अब हम लड़ रहे हैं तो वोट काटने, अरे हम तो
उससे
स्वीकार करिए। वारिस जी
एम्पावरमेंट करने आ रहे हैं।
ज्यादा दिया, उससे ज्यादा दिया आपको क्या?
ओके ठीक है, वारिस वा, ओके वारिस,
आइए मैं आपको दिखाता हूं
हम तो
अच्छा
आरटीआई,
वोट काटने आ रहे, हम तो वोट
ठीक है,
बारह परसेंट है, बीस परसेंट दिया, आइए दिखाता हूं आरटीआई।
काटने आ रहे।
क्या बात करते हो?
बोलिए
ओके
हम्म।
कहा दिया?
अबू अबू आजमी साहब।
<laughs> ये तो पूछ रहा हूं मैं, मेरे सवाल का जवाब दो।
अरे यार तुम तुम पाँच साल एमएलए रहे, तुमने सिवाय खबरी के कोई काम नहीं किया।
मेरे पास तो डेटा है, मैं तो डेटा लेके बैठा हूं।
तुम मेरी होटल के, तुम मेरी होटल की कंप्लेन डालते हो पैसे लेने के लिए, तुम मेरे पार्टनर की दुकान की कंप्लेन डालते हो पैसे लेने के लिए।
मुझे लगता है पर्सनल
तुम्हारा
कौन डालता है?
बातें नहीं।
ये बेबुनियाद इल्जाम मत करिए, इल्जाम बताइए।
कैरेक्टर क्या है? तुम क्या बात करते हो यार? तुम लोगों ने यही किया यार। तुमको दिखाऊं, तुमको लेटर दिखाऊं, तुमको दिखाऊं लेटर, तुमको दिखाऊं जो तुमने, अरे क्या बात करते हो।
आपके खिलाफ डेफामेशन केस करूंगा, आपके खिलाफ डेफामेशन केस करूंगा। आप मुझे बताइए लेटर, आप मुझे प्रूफ दीजिए, वरना आपके खिलाफ कल मेरा वकील डेफामेशन।
गणेश कुमार गुप्ता के फैक्ट्री पे तुम लेटर डालते हो
अच्छा मुझे लगता है ये
अरे रहने दीजिए, आप तो
हफ्ता
पर्सनल पर्सनल
बॉम्ब ब्लास्ट के
वसूली करने का,
पर्सनल बातें नहीं।
आरोपी थे, आप क्या
मुझे लगता है कि
पाँच साल के बाद जनता ने तुम्हें
मुझे सिखाओगे?
पर्सनल आरोप
अरे आपके
उठा के फेंक दिया।
प्रत्यारोप नहीं, कौन पैसे ले रहा है कौन पैसे नहीं ले रहा, मुझे लगता है वो विषय नहीं है हमारा।
कनेक्शन कहाँ का है वो सबको मालूम पड़ेगा। अभी टीवी पे तकलीफ हो जाएगी।
मेरा मैं, मैं एक सेकंड, मैं अबू अबू आसिम साहब, अबू आसिम साहब एक सेकंड, एक बड़ा टॉपिक है, मुझे
आपके किस किस से ताल्लुकात है अंडरवर्ल्ड में मालूम
तुम लोग कैरेक्टर क्या है?
लगता है कि बॉर्डर निकलना चाहिए। ये बड़ा मोहन भागवत का विषय है। वारिस वारिस जी, वारिस जी मेरा निवेदन स्वीकार करें, मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं प्लीज।
हाँ, नहीं नहीं, मैं तो बोलूंगा ना, इनके जो अंडरवर्ल्ड के ताल्लुकात है मालूम पड़ेगा तो तकलीफ में आ जाएंगे अभी चुनाव के पहला ही।
अब देखिए मुझे नहीं पता कौन पैसे ले रहा है, किसके अंडरवर्ल्ड से ताल्लुकात है, मैं उस विषय पे, वो बहस का विषय नहीं है मेरी।
आ,
और सीबीआई ने इंक्वायरी कर लिया, हाई कोर्ट ने इंक्वायरी कर लिया, आज तक कोई कुछ नहीं कर सका।
आ, आप बाकी है।
तुम कौन सी खेत की मूली हो?
अरे
निकाल दो, निकाल दो, दिखा
चलिए मुझे लगता है
दिखाएंगे तो डर क्यों है आपको?
दो।
डर किस बात का यूपी में चुनाव लड़ रहे तो?
हम्म, मुझे डर है?
डर किस बात का यूपी में चुनाव लड़ रहे तो?
अरे छाती खोल के बैठा हूं, क्यों डरूंगा?
अरे लड़ेंगे, जीतेंगे, जीतेंगे और हराएंगे, और समाजवादी का चेहरा जो है सबके सामने बेनकाब करेंगे।
बैठो गोद में, हाँ कुछ नहीं, लड्डू मिलेगा लड्डू। बंगाल के जैसा, बंगाल में जैसा लोगों ने किया ना वैसे यहाँ भी करेंगे।
मिलेगा नहीं हलवा, हलवा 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 हम खाएंगे, तुमको रास्ता दिखाएंगे, साइकिल को पंक्चर करेंगे, यूपी में पतंग उड़ाएंगे।
अरे बच्चू
याद रखना ये बात को।
ओके चलिए मैं अब sambit patra का रुख करता हूं, काफी देर हो गई, sambit patra नहीं चर्चा में नहीं है।
ठीक है, मिलते हैं।
अबू आसिम साहब, क्योंकि विषय बड़ा महत्वपूर्ण है, विषय यह है कि मोहन भागवत का विषय है, अब ये विषय भटक गया, पर्सनल बातें होने लगी, मुझे लगता है वो महत्वपूर्ण नहीं है।
जी हाँ बिल्कुल।
sambit patra, क्या आपको लगता है ये सब कुछ, क्योंकि आरोप पीएल पुनिया कांग्रेस के जो वरिष्ठ नेता है उन्होंने लगाया कि मोहन भागवत का बयान बड़ा अजीब मुझे दिख रहा है, वो किसी मौके का इंतजार में थे, उत्तर प्रदेश में चुनाव होने वाले हैं, इस वजह से 2022 के लिए ये पूरा खेल रचा जा रहा है।
देखिए अमीश भाई, अभी आपके सामने प्रत्यक्ष प्रमाण रखा गया। अभी आपने देखा कि अबू आजमी जी ने कहा कि देखिए जो प्रतिशत वोट है मुसलमानों के, 19% वोट, उसमें सेंध लगाने तुम आ रहे हो, हम सरकार बना लेते, तुम आके कहाँ हमारे सरकार बनाने से हमें रोक रहे हो। देखिए मैं बिल्कुल स्पष्ट रूप से कहता हूं, ये सारी लड़ाई मुसलमान तुष्टिकरण और मुस्लिम वोट के लिए हो रहा है और ये कोई छिपी हुई बात नहीं है। समाजवादी पार्टी कहती है हमारे पास एम वाई फैक्टर है, मुस्लिम यादव फैक्टर है। वहीं mayawati जी कहती है हमारे पास डी एम फैक्टर है, दलित मुस्लिम फैक्टर है। अब ये आ गए हैं बड़े वाले साहब ओवैसी जी, ये कह रहे हैं मेरे पास M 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 factor है, सारा एम तो ये ले गए हैं। अब ये केवल कैसे करेंगे, इनके एम वाई में से एम चला गया, इनके डी एम में से एम चला गया, तो स्वाभाविक है।
तो आप, आप, आप पे आरोप यह है कि आप धर्मांतरण से लेकर, एक सेकंड समित, समित, समित।
तो ये।
ये सारे
पॉइंट वाइज आंसर करिए। आप धर्मांतरण से लेकर, धर्मांतरण वाले मुद्दे से लेकर, उमर गौतम वाले मुद्दे से लेकर, गाजियाबाद वाले विषय पर, गाजियाबाद वाले विषय से लेकर मोहन भागवत साहब के बयान तक सब चीजों में आप 2022 के चुनावी बेला देख रहे हैं। इसका जवाब दीजिए संबित।
नहीं, चुनाव कौन चुनाव का देख रहा है? यहाँ तुष्टिकरण करके किस प्रकार से ज्यादा से ज्यादा मुसलमान वोट प्राप्त किया जा सके, इसकी लड़ाई कौन लड़ रहा है? हम नहीं लड़ रहे हैं। इसकी लड़ाई लड़ रहे हैं ओवैसी साहब, इसकी लड़ाई लड़ रहे हैं समाजवादी पार्टी, इस लड़ाई में भाग ले रहे हैं पुनिया साहब और प्रियंका गांधी, इस लड़ाई में भाग ले रहे हैं mayawati जी। हम लड़ाई में भाग नहीं ले रहे हैं। कौन कितना मुस्लिम वोट ले सकता है? और यहाँ और तो और आज मैंने ओवैसी जी का जो ट्वीट पढ़ा है कि 19% मतदाता मुस्लिम है उत्तर प्रदेश में, तो हमारे को एक आजाद आवाज चाहिए जो हमारे मिसाइलों को रख सके। आपके मिसाइल क्या होते हैं? ये मुसलमानों के मिसाइल अलग होंगे, हिंदुओं के मिसाइल अलग होंगे, तो फिर ये तो विभाजित भारत हो जाएगा।
पॉलिटिकल एम्पावरमेंट, हक, एजुकेशन।
ये भारत एक कैसे होगा? नहीं नहीं, एक सेकंड, मैंने पूरे ध्यान से सुना अमीश भाई, मैं मैं 10 मिनट 15 मिनट तक इनको सुना हूं, मुझे सुन लिया जाए, 2-3 मिनट सुन लिया जाए।
वारिस पठान 30 सेकंड उनको सुन लीजिए, फिर आप जवाब दीजिएगा।
देखिए अमीश जी, हमारे मिसाइल क्या होते हैं? ये मुसलमानों के विषय क्या होते हैं?
वारिस पठान
मुसलमानों का मुसलमानों का अलग मिसाइल होगा जिसके लिए इनको एक इंडिपेंडेंट आवाज चाहिए, और ये 19% मुसलमान है तो हम इस प्रकार से काम करेंगे।
एक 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 जी जी आप
और तो और और तो और ये कहते हैं कि अब मुसलमान के परसेंटेज इतना ज़्यादा है तो डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर मुस्लिम होना चाहिए। अच्छी बात है, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन मांगना कोई बुरी बात नहीं है, मगर तकलीफ तब होती है जब यही लोग जम्मू कश्मीर में अगर कोई गलती से कह दे कि हिंदू उप मुख्यमंत्री होना चाहिए या हिंदू मुख्यमंत्री हो जाना चाहिए, तो बड़ी बड़ी आंखें दिखाते हैं जी, लाल लाल आंखें दिखाते हैं, जैसे हमने कोई पाप कर दिया हो ऐसा कह के।
ठीक है संबित, जवाब जवाब सुन लेते हैं।
और बाकी जगह हम 19% हो गए तो हमें डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर चाहिए।
एक एक नहीं देखिए, फिर तो यह बात होगी, अगर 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 देश
ये क्या मजाक बना के रखा हुआ है आप?
एक एक अमीश भाई,
में भूगोल बदलता है, भूगोल बदलता है, देश के अंदर 30% मुस्लिम होंगे तो ओवैसी साहब बोलेंगे कि क्या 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 मुस्लिम प्रधानमंत्री होना चाहिए?
मुझे sambit patra से बात करनी है।
Point number one. Point number two, क्या डॉक्टर मनमोहन सिंह पूरे देश का रिप्रेजेंटेशन नहीं करते थे? क्या नरेंद्र दामोदर दास मोदी पूरे देश का रिप्रेजेंटेशन नहीं करते? उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव की सरकार थी, क्या वो पूरे प्रदेश का रिप्रेजेंटेशन नहीं करती थी? क्या योगी आदित्यनाथ की सरकार है, वो प्रदेश का रिप्रेजेंटेशन नहीं करती? इसमें हमारे मिसाइल क्या होता है? ये एक पॉइंटेड जवाब दीजिए वारिस पठान।
देखिए, sambit patra ने सब बात बता दी, उन्होंने ये बताया नहीं कि योगी जी साढ़े चार में टोटल फेल हो चुके हैं। आज आप यूपी का क्राइम रेट देखिए, ग्राफ कितना ऊंचा चला गया है। रेप के अंदर रेप पे रेप हो रहा है, औरतों का बाहर निकलना दुश्वार हो गया है, नकली दारू के चक्कर में कितने लोग मर गए।
अरे वो हमारे मिसाइल के छोड़ के कहाँ साढ़े चार में चले गए हैं ये?
उसके
वो मिसाइल का क्या
नहीं तो वो
बाद सुनिए
हुआ?
तो पूरे वो तो पूरे प्रदेश के मिसाइल है,
सुनिए सुनिए सुनिए, अरे संबित भाई, मैं खामोश बैठा था,
अरे अमीश भाई, मिसाइल को पकड़ो, मिसाइल कहाँ चला गया?
वो तो पूरे प्रदेश के मिसाइल है।
मिसाइल कहाँ गया?
आप, आपका मुसलमानों की मिसाइल क्या होते हैं?
मैं खामोश, मैं खामोश बैठा था। अब सुनिए सुनिए, अरे मुसलमानों के मसाइल तो जुड़े हुए ना, हम तो पॉलिटिकल एम्पावरमेंट चाहते हैं, हम एजुकेशन चाहते हैं, हम भी चाहते हैं कि हमारे लोग आगे बढ़े।
जनता के मिसाइल होने चाहिए।
क्यों एक कांधे से कांधा मिलाकर देश के अंदर आगे बढ़ना क्या मुसलमानों का अधिकार नहीं है?
जब मदरसे में कंप्यूटर लाए योगी आदित्यनाथ तो आपने तूफ़ान खड़ा करा।
इनको तो नहीं दिखा कोई मुसलमान चेहरा। ये समाजवादी ने तो आज भी आजम खान को छोड़ दिया जेल में, बेचारे की कोई परवाह नहीं करता, फिक्र नहीं करता, तो क्या हम लोग भी छोड़ देंगे सबको? नहीं, लोग देखते हैं असद ओवैसी की तरफ आज कि वाकई में एक आदमी उस संविधान के दायरे में रह के अपनी बात करता है।
तो आज़म खान आपकी तरफ़ आ रहे हैं क्या? ये बड़ा बयान दे रहे क्या आज़म खान आपकी तरफ़ आ रहे हैं?
आप सुनिए, आप सुनिए बीजेपी क्या कर रहे हैं, आप सुनिए बीजेपी की बात तो सुनिए। अमीश भाई बीच में काट के फायदा नहीं है।
नहीं, मैं काट नहीं रहा, सवाल पूछ रहा हूँ आपसे।
संबित भाई ये बताना भूल गए, राम के नाम पे सत्ता में आए, राम के नाम पे वोट लिया, राम के नाम पे मंदिर बनाने चले गए, मगर राम जी के नाम पर ही गफला कर दिया। दो करोड़ की चीज अठारह करोड़ के अंदर खरीद ली, ट्रस्ट बनाया खुद का, क्लीन चिट दे दी अपने आदमी को।
वारिस भाई, इससे कुछ लाभ नहीं होगा।
पब्लिक भूलेगी नहीं।
आप कितना भी राम जी के विरोध में बोल लो, कितना भी हमारे विरोध में बोल लो, इससे कुछ नहीं होने वाला है।
तीन महीने से वीडियो चल रहे हैं, तीन महीने। संबित भाई दो मिनट, संबित भाई दस मिनट, दस, अरे दस सेकंड, दस सेकंड, देखिए बराबर नहीं है, बराबर नहीं है। संबित भाई दस सेकंड, दस सेकंड, मैं, मैं खामोश बैठा था। तीन महीने से वीडियो चल रहे हैं, हम सब देख रहे हैं कि किस तरह से गंगा घाट पे हमारे हिंदू भाई बहनों की लाशें तैर रही थी, जिनको बराबर रिश्ते शमशान में जगह नहीं मिली, कब्रिस्तान में मुसलमानों को जगह नहीं मिली, बच्चे ऑक्सीजन के बिना मर गए।
नहीं नहीं, आप आप पंद्रह मिनट ले लो मेरे भाई, आप तो पंद्रह मिनट मांग रहे थे, ले लो पंद्रह मिनट, चलो।
इसका जवाबदार कौन है?
ठीक है ठीक है, ओके ओके।
योगी है। इसलिए बोलता हूं योगी टोटल फेल हो चुके हैं।
अबू अबू आजमी अबू आजमी, ओवैसी साहब एक ब्रॉडर पॉलिटिक्स खेल रहे हैं।
वहां पे एक वैक्यूम है और हम लोग एक विकल्प के तौर पे जा रहे हैं और विकल्प में लोगों का समर्थन हमारे साथ रहेगा।
मैं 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 अवस्थी साहब का भी रुख करूँगा। अबू, एक अबू आजमी ऑन स्क्रीन, अवस्थी साहब ऑन स्क्रीन एंड वारिस पठान मैं आपके पास आऊँगा। अबू आजमी साहब, ओवैसी साहब एक ब्रॉडर पॉलिटिक्स खेल रहे हैं। वो कह रहे हैं कि आपने आज़म खान को छोड़ दिया, अब हम आज़म खान को पकड़ेंगे। क्या आपको लगता है ये आपकी पॉलिटिकल टेरिटरी में को चैलेंज कर रहे हैं अब?
देखिए सुनिए, ऐसा है कि ये ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। इनको ये इस ज़बान से जो चाहे बोल लें, लेकिन इस देश के मुसलमानों ने हमेशा हिंदुओं को अपना नेता माना है। आज़ादी के बाद से टोटल मुसलमानों ने जवाहरलाल नेहरू जी को नेता माना, उसके बाद वीपी सिंह को माना, इंदिरा गांधी को माना, राजीव गांधी को माना, मुलायम सिंह को माना। और हम इस देश के अंदर कोई मुस्लिम पॉलिटिक्स नहीं करना चाहते। हमें आज़ादी के बाद से हम लोग इस मुल्क में हिंदू मुस्लिम मिल करके एक साथ रहना चाहते हैं। और हम अगर ये ये बात करेंगे ये कि उन्नीस परसेंट मुसलमान इकट्ठा कर देंगे, मैं इनसे पूछूँ कि अगर तुम भारतवर्ष के सारे मुसलमानों को एक साथ लेके चले जाओ तो कितनी सीट चुन के आ जाओगे? तो तुम तो वही बात कर रहे हो जो RSS बात करती है, वही बात कर रहे हो जो बीजेपी बात करती है। हम नहीं चाहते इस देश के अंदर, हम चाहते हैं इस देश के अंदर हिंदू मुस्लिम के नाम पर वोट नहीं, बल्कि बात सुनिए, जहां हिंदू ज्यादा रहता है वहां मुसलमान चुन के आए, जहां मुसलमान ज्यादा रहता है वहां हिंदू चुन के आए। ये धर्म की बात नहीं, ईमानदारी की बात होना चाहिए। इसमें क्या कि यहाँ उन्नीस परसेंट हिंदू है, मुस्लिम है, बीस परसेंट मुस्लिम है, ये कुछ नहीं, सौ परसेंट आदमी पे मेहनत करना है। और ये जो है ना, इनकी मजबूरी है, इनकी मजबूरी नहीं, बीजेपी की मजबूरी है कि कुछ सौ सीटों पर जाओ, क्योंकि जो वेस्टर्न यूपी था निकल गया हाथ से।
पर आप देखिए, ये बीजेपी से सवाल पूछा जाता है। अबू आजमी साहब, ये तो mayawati mayawati कहती है कि हमने एक कम सौ निन्यानवे मुसलमानों को टिकट दी है।
जाट सुनिए सुनिए, जाट सुनिए, जाट समाज के लोग, जाट समाज के लोग, मुस्लिम समाज के लोग एक साथ हो गए।
mayawati कहती है, समाजवादी पार्टी दावा करती है हमने इसलिए इतने मुसलमानों को टिकट दे दी।
पश्चिम महाराष्ट्र निकल गए हाथ से, बीजे कह रहे हैं, सुनिए, जाट समाज के लोग कह रहे हैं बीजेपी का हुक्का पानी बंद करो, वहां पर मुस्लिम समाज, जाट समाज, सब समाज के लोग, किसान सब एक साथ हैं। बीजेपी की वहां खटिया खड़ी हो गई है।
ठीक है,
आप आइए, अब ईस्टर्न यूपी में, ईस्टर्न यूपी में लाशें तैर रही हैं, दवाएं नहीं है, लोग लाशों को कंधों पे लेके जा रहे हैं।
ओके ओके। वारिस पठान कुछ ऐड करना चाह रहे हैं, फिर sambit patra और अवनीश अवस्थी।
तो अब बीजेपी के पास कोई
वारिस पठान,
आप तो समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता से मैं कहना चाहता हूं, आप तो इतने बेशरम थे कि जाके शिवसेना की गोद में बैठ गए।
रास्ता नहीं है, रास्ता इनके पास सिर्फ वही है जो सुब्रमण्यम स्वामी जी ने कहा कि तुम पंद्रह परसेंट वोटों को बांटो, तो ये चल रहा है देश के अंदर।
वो शिवसेना का चीफ मिनिस्टर जिन्होंने फ्लोर ऑफ द असेंबली में खड़े रह के कहा था कि शिव सैनिक को फख्र है कि हमने बाबरी मस्जिद को शहीद किया, ये आदमी लोग जाके उसमें बैठ गए।
लेकिन हालत यही होगी जो बंगाल में हुई थी, समाजवादी पार्टी की आंधी आंधी, ये छोटे छोटे उड़ जाएंगे, पता नहीं चलेगा। ये आजम भाई के बारे में अच्छी बात कह रहे हैं, मुझे खुशी है, लेकिन इन्हें नहीं मालूम आजम भाई हमारी पार्टी के बड़े लीडर हैं।
ये क्या हमको सिखाएंगे? ये क्या सिखाएंगे हमको? पब्लिक देख रही है, जनता देख रही है। ये वही थे। नहीं नहीं, जवाब दीजिए, जवाब दीजिए।
हम्म,
आप तो जाके शिवसेना की गोद में बैठ गए महाराष्ट्र में। वो शिवसेना जिसके प्रधान चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे ने फ्लोर ऑफ द असेंबली में खड़े रहकर कहा कि हमारे शिव सैनिकों को फख्र है कि हमने बाबरी मस्जिद को गिराया। आप तो शिवसेना के साथ में बैठे, तब कहां चला गया था आपका सेकुलरिज्म? तब आपने क्यों नहीं कहा कि नहीं मैं सेकुलर आदमी हूं? किस तरह से इन्होंने ऐसी बात करी? तब तो आपने देश के सामने कोई बात नहीं रखी।
आपने नहीं सुना, आपने मेरा, आपने बयान नहीं सुना।
आज आप यहाँ पे बात, अरे आप लोग को डर गए हो, आप लोग को एमआईएम की एंट्री से डर गए हो, आपको आप एम, अरे
हम आप जिस पार्टी को आ, आ, आप जिस
पॉलिटिक्स में कोई डरता नहीं है
छोड़ो, हमारी
पार्टी को
वारिस पठान।
पार्टी तो लड़ेगी और इंशाअल्लाह हम जीतेंगे।
सत्ता में लाना चाहते हो ना, उसी पार्टी को हम दूर रखने के लिए हमने आज जो है महाराष्ट्र आघाड़ी के साथ दिया है।
हमने गुजरात में लड़े, गुजरात में भी जीते। हम तो गुजरात में लड़े, हम तो गुजरात में लड़े, तेईस जीते और उसमें हमारे सात हिंदू भाई बहन भी जीते।
बना दो, बन जाओ ना डिप्टी चीफ मिनिस्टर गुजरात में जाके, बन जाओ ना जाकर तेलंगाना में डिप्टी चीफ मिनिस्टर,
सुनिए, तेईस कॉर्पोरेटर हमारे, पहली मर्तबा हम लड़े, हमारे सात हिंदू भाई बहन भी जीते। बिहार में उन्नीस जगह लड़े, पांच जगह जीते। आप जाएंगे यूपी में लड़ेंगे और इंशाअल्लाह जीत हमारी होगी।
जाओ ना, बन जाओ तेलंगाना में डिप्टी चीफ मिनिस्टर, क्यों नहीं बने आज तक? सौ साल में आज तक डिप्टी चीफ मिनिस्टर क्यों नहीं बने?
अरे हम बनेंगे, बनेंगे। हमने ये तो नहीं कहा ना घोषणा पत्र की बात से मुकर तो नहीं गए हम।
सौ साल में क्यों नहीं बने डिप्टी चीफ मिनिस्टर?
हमने तो आजम खान को जेल में सड़ने के लिए नहीं छोड़ दिया ना।
जल्दी बन जाओ, एमएलए थे वो भी खत्म हो गया तुम्हारा।
हम तो मुसलमानों का वोट को अपना, मुसलमानों को गुलामी तो नहीं बना दिया ना हमने। हम तो गुलामी की जंजीर तोड़ने आ रहे हैं। हम तो बोल रहे हैं आइए हमारे साथ पॉलिटिकल एम्पावरमेंट होइए, एजुकेशन में आगे बढ़िए,
इस देश में मुसलमान हिंदू सब भाई भाई हैं।
बड़ा अच्छा पॉइंट बोल रहे हैं,
पढ़ाई लिखाई में,
ये मीडिया में
बड़ा अच्छा पॉइंट बोल रहे हैं
डेवलपमेंट में, बिल्कुल
और ये बीजेपी के
अबू आसिम साहब आपकी
सबको मिलके।
लोग लड़ा रहे हैं और
हिंदू मुसलमान सब
इसीलिए तो हम
तुम्हारे जैसे लोग
भाई भाई है, लेकिन वोट के
साथ में जा रहे हैं।
मुसलमान हिंदू को लड़ा
हम राजभर
लिए सब सब लोग
रहे हैं।
साहब की पार्टी के साथ
हम
अलग अलग कर देते हैं।
लड़ रहे हैं,
हिंदू मुसलमान में
ओके ओके,
आपको पता नहीं है।
कोई अंतर नहीं है।
हम तो राजभर साहब की पार्टी के साथ लड़ रहे हैं, भागीदारी समाज मोर्चा के साथ लड़ रहे हैं।
अच्छा, sambit patra कुछ कहना चाहते हैं, फिर अवनीश, पहले अवनीश अवस्थी, फिर sambit patra.
तो राजभर साहब मुसलमान है क्या?
संबित, अवनीश अवस्थी, अवनीश अवस्थी, RSS और ओवैसी साहब की सोच एक जैसी है,
हम ओबीसी, बैकवर्ड, दलित सबके साथ लड़ रहे हैं, हम तो सबके साथ लड़ रहे हैं।
कब बनोगे देश के चीफ मिनिस्टर?
अबू आसिम आजमी ने बोला। ओके, एक सेकंड, एक सेकंड, जवाब अवनीश अवस्थी। RSS और ओवैसी की सोच एक जैसी है, अबू आजमी ने यह बोला।
जी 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 पूछिए।
गलत बोला।
अबू अबू आजमी अबू आजमी अबू आजमी कौन है? अभी इन्होंने पता नहीं कहा कि अपने आप को राजा भोज कहा, वारिस पठान को गंगू तेली कहा, लेकिन अपने आप को ये, और वारिस पठान कह रहे हैं कि उन्नीस उन्नीस परसेंट लोग हैं। उन्नीस परसेंट किसकी है? अब ये कह रहे हैं हिंदू भाई बहनों, हिंदू भाई बहनों, हिंदू भाई, उन्नीस परसेंट में कितने हिंदू भाई बहन हैं? उन्नीस परसेंट, उन्नीस परसेंट के मिसाइल आप लाना चाहते हो, आप उनके विषय लाना चाहते हो, उनके लिए लड़ना चाहते हो। कहते हैं पहले चौंसठ थे, अब तेईस रह गया। अरे चौंसठ ने क्या कर लिया? क्या एम्पावरमेंट कर लिया था चौंसठ ने जो तेईस नहीं कर पाए?
अरे भैया, ये विधानसभा में बैठ करके पैसे कमाना और मुस्लिम नेतृत्व जो है ना, पूरी तरीके से मुस्लिम वो पंक्चर के पंक्चर लगाते रह गए, कबाड़ी का काम करते रह गए और यहाँ के तमाम जो नेता है ना, मुसलमानों को अपनी पॉकेट का समझने लग गए कि हम जिस मर्जी से वोट ले लें, हिंदुओं से डरा करके इनके वोट ले लें।
ठीक है, अब ठीक, जवाब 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 सुन लेते हैं। अबू आजमी, अबू आजमी जवाब, अबू आजमी जवाब, अबू आजमी तीस सेकंड में जवाब।
सिर्फ इतनी सी बात है। आज ये आपने देख लिया, अबू आजमी, अबू आजमी और वारिस पठान, अबू आजमी और वारिस पठान में लड़ाई किस बात की आज?
एक ठीक ठीक
अबू आजमी और वारिस पठान में लड़ाई इस बात की है कि मुस्लिम वोटों पर किसका हक है,
नहीं नहीं, देखिए ऐसा है, ऐसा है,
ठीक ठीक है, एक सेकंड,
मेरा हक है या तेरा हक है, या
ऐसा देखिए
ठीक है अवस्थी जी, अवस्थी जी, आप,
मेरा हक था तो तू कहां से
मेरी लड़ाई कुछ
आप आपकी बात को सुना गया।
आ गया बांटने?
नहीं है।
ये सिर्फ लड़ाई इस बात की है, ये देश के नागरिकों
अबू आजमी साहब तीस सेकंड, अबू आजमी साहब तीस सेकंड, फिर sambit patra.
मैं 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 किस मैं किसी जात धर्म की राजनीति नहीं करना चाहता।
को, धर्मनिरपेक्ष तत्वों को समझ लेना चाहिए कि अब तक कैसे बेवकूफ बनाया गया है अबू आजमी जैसे लोगों ने और वारिस पठान जैसे लोगों ने।
ठीक है
मेरी पार्टी कभी धर्म की राजनीति नहीं करती, समाजवादी पार्टी कभी धर्म की राजनीति नहीं करती।
आहा बाबा,
अगर समाजवादी पार्टी धर्म की राजनीति करती ना तो आज एक सौ साल, सौ साल से चल रहे हैं ना, सात, सात एमएलए से आगे नहीं पड़े आंध्र प्रदेश में।
हाँ हाँ हाँ, धर्म की राजनीति नहीं करते। एम
हमने उत्तर प्रदेश में सरकारें बनाई है, अकेले बनाई अपने दम पर।
अरे भैया ये, ये बताओ, ये बताओ,
हम कभी हिंदू मुस्लिम की राजनीति नहीं करते, हम इस देश में रहने वाले सारे लोगों के साथ खड़े
अरे ये तो बताइए ना, अरे अबू आजमी।
हर जगह जाएँगे देश में पूरे।
रहते हैं।
ठीक है, ओके, sambit patra. समाजवादी पार्टी हिंदू मुसलमान की पॉलिटिक्स नहीं करती, पॉलिटिक्स ऑफ एम्पावरमेंट करती है।
मना कौन कर रहा है? जाओ ना।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मैं दो तीन बातें रखूंगा। मैं तो आज आश्चर्यचकित हूं, आज समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता और ए आई एम आई एम के प्रवक्ता में किस प्रकार से लड़ाई हो रही है, सर फुटवल हो रहा है, आप देख रहे हैं। आप देखिए 2009 से 2013 तक दोनों पार्टी यूपीए की हिस्सेदार थी, दोनों अलायंस पार्टनर थे, दोनों एक साथ एक ही साइकिल पे चलने वाले लोग थे। 2013 में असदुद्दीन ओवैसी ने यूपीए से अपने आप को अलग किया था, दोनों एक साथ चल रहे थे। आज केवल और केवल मुस्लिम वोट्स की राजनीति के कारण इस प्रकार का सुरफुटवल हो रहा है और कोई कारण नहीं। जब तक आप इनके वोट में सेंध ना डालो तब तक आप बिल्कुल बढ़िया हो, आप सेक्युलर हो, आप आपके साथ एकदम चलना चाहिए। जैसे ही आप इनके पिच पे आकर खेलना शुरू कर दो तो लड़ाई शुरू हो जाती है।
अबू आजमी जवाब, अबू आजमी जवाब बीस सेकंड, अबू आजमी, अबू आजमी जवाब बीस सेकंड के अंदर।
नंबर एक। नंबर दो, अभी अबू आजमी साहब ने कहा बीजेपी का हुक्का पानी बंद हो गया, बीजेपी का हुक्का पानी बंद हो गया। 75 में से 66 सीट तो पंचायत में हमें मिली है, 75 में से 67 सीटें बीजेपी के पास मिली है। टोटी बंद हुआ है तो समाजवादी पार्टी का टोटी बंद हुआ है, हमारा कोई हुक्का पानी बंद नहीं हुआ है, हमारा हुक्का भी चल रहा है, पानी भी चल रहा है।
ये सारा का सारा सत्ता, सत्ता का दुरुपयोग की वजह से मिली है भाई साहब, सत्ता के दुरुपयोग से मिली है।
और लास्ट में मैं इतना कहना चाहूंगा असदुद्दीन ओवैसी जी से, ये जो जिन्ना की मेंटालिटी है ना, जिन्ना भी यही करता था
आप लोगों ने जिस तरह कलेक्टर से, पुलिस से जिस तरह से धमकाया और
मुझे ब्रेक के लिए रुकना पड़ेगा,
कि अब, अब हमारी संख्या इतनी हो गई है, हमारी रिप्रेजेंटेशन इतनी होनी चाहिए,
फॉर्म नहीं भरने दिया, फॉर्म को रिजेक्ट करवा दिया, उसकी वजह से सीट मिली है।
लेकिन मुझे, मुझे ब्रेक के लिए, मुझे ब्रेक के लिए रुकना पड़ेगा।
अब हमारी।
मैं ब्रेक ले रहा हूं, ब्रेक के बाद आर पार जारी है। फिलहाल एक ब्रेक।